जितना बदलाव पिछले 3 महीने में बिहार के शिक्षा विभाग में हुआ है, उतना बदलाव बिहार के किसी भी विभाग में नहीं हुआ होगा। कभी मास्टर साहब को यह कहा गया कि बच्चों की उपस्थिति नहीं रही तो आपकी सैलरी काट ली जाएगी, तो कभी उनको कहा गया कि आपको फॉर्मल ड्रेस में आना है। लेकिन जो नया नवेला निर्देश दिया गया है बिहार के शिक्षकों को, वो और भी मस्त है। इसको सुनकर बच्चे और माता-पिता तो खुश हो जाएंगे, लेकिन शिक्षक साहब और प्रिंसिपल साहब का हाथ पैर फूल जाएगा। और केके पाठक साहब की निगरानी में जो निर्देश दिया गया है वो निर्देश कुछ इस प्रकार है कि जो बिहार के सरकारी शिक्षक हैं वो जब अब अपने क्लास के बच्चों को पढ़ाने जाएंगे तब उनको पहले से ही नोट्स तैयार करके ले जाना होगा। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो नोट्स तैयार करके ले जाएंगे। मान लीजिए कि कोई आदमी जाकर पढ़ाने वाला है कोई चैप्टर, और उस आदमी को यानी कि उस शिक्षक साहब को उस चैप्टर का नोट्स तैयार करके ले जाना है और उसी दिन उस नोट्स को प्रिंसिपल साहब के पास जमा करना है और उसके बाद ही वो टीचर क्लास में जाकर वो चैप्टर पढ़ा पाएंगे। अब मान लीजिए कि वो ऐसा नहीं करते हैं और अचानक से चेकिंग आ जाती है, तो चेकिंग के दौरान एकदम प्रिंसिपल साहब से पूछा जाएगा कि आपके मास्टर साहब ने पिछले सप्ताह क्या पढ़ाया, और अगर प्रिंसिपल साहब कहते हैं कि पढ़ाया, तब प्रिंसिपल साहब से कहा जाएगा कि आपको जो नोट्स आपके शिक्षक महोदय ने जमा किया था वो हमको दिखाइए। अब अगर प्रिंसिपल साहब वो नोट्स नहीं दिखा पाते हैं तो समझ लीजिए कि शिक्षक साहब की शामत आ जाएगी, साथ में प्रिंसिपल साहब की भी शामत आएगी, और ये सीधा सीधा इस तरीके से देखा जाएगा कि शिक्षक ने क्लास में बच्चों को पढ़ाया ही नहीं। ये जो नियम है, ये नियम 12वीं क्लास तक के लिए लागू कर दिया गया है। शिक्षा विभाग की तरफ से निर्देश गया है और इस निर्देश में कई ऐसी चीजें हैं जो आपको हम बताएंगे। अब पहला चीज जान लीजिए, क्लास 1 से लेकर 3 तक का जो क्लास होता है उसके शिक्षक साहब कुछ पढ़ाएंगे तो 2 पेज का नोट्स बनाना है। क्लास 3 से लेकर 6 तक का जो क्लास है उसका 4 पेज बनाना है और क्लास 6 से लेकर जो 12 तक है उसका 6 पेज का नोट्स बनाना है। अब ये नोट्स हर शिक्षक को बनाना पड़ेगा। सप्ताह भर का पूरा डिटेल्स, कौन से दिन वो क्या पढ़ाने वाले हैं, ये पूरा प्रधानाध्यापक यानी कि प्रिंसिपल साहब के पास जमा होगा और उसके बाद ही शिक्षक साहब जाकर पढ़ा पाएंगे। अगर कोई चेकिंग होता है, अगर कोई अधिकारी आकर इस बात की पूछताछ करते हैं कि विद्यालय में क्या पढ़ाई हो रही है, तब प्रिंसिपल साहब जो शिक्षक साहब लोग नोट्स जमा करेंगे वही प्रिंसिपल साहब अधिकारी को देंगे। और अगर प्रिंसिपल साहब अधिकारी को शिक्षक के द्वारा दिया गया नोट्स नहीं देते हैं तब ये मान लिया जाएगा कि जो टीचर हैं उन्होंने क्लास में पढ़ाया ही नहीं है, उन्होंने ठीक तरीके से अपना काम नहीं किया है। और ऐसा होने का सीधा मतलब ये है कि गाज शिक्षक पर गिरेगी और शिक्षक साहब को ये सवाल पूछा जाएगा कि अगर आपने पढ़ाया है तो आपका नोट्स कहाँ है, और अगर आपका नोट्स नहीं है इसका मतलब ये कि आपने नहीं पढ़ाया है।
स्थिति इतनी बदतर हो गई है कि अब शिक्षक साहब लोग डर गए हैं। एक तरफ ये खबर चल रही है कि शिक्षकों को 20 रुपए में बोरा बेचने के लिए कहा गया है, दूसरी तरफ ये खबर चल रही है कि छात्र अगर क्लास में 75% अटेंडेंस नहीं रखेगा तब भी शिक्षक पर और प्रिंसिपल पर कार्रवाई होगी। एक तरफ ये खबर चल रही है कि क्लास में 50% अटेंडेंस रोज होना चाहिए और अगर ऐसा नहीं होता है तब भी शिक्षक साहब पर कार्रवाई होगी। मिला जुलाकर जो बिहार के शिक्षक लोग हैं वो एक तरीके से सहमे हुए हैं, इतना डरे हुए हैं कि उनको क्या करना चाहिए उनको समझ में नहीं आ रहा है। और उसके ऊपर से ये जो नया फरमान आया है वो नया फरमान भी एक तरीके से उनको परेशान ही करेगा। हालांकि इस फरमान में कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई शिक्षक अपने बच्चों को कुछ पढ़ाने जा रहा है तो नियम के मुताबिक तो यही होता है कि वो आदमी नोट्स बनाकर ले जाए, अपने बच्चों को वो नोट्स दिखाकर पढ़ाए। और ऐसा इसीलिए क्योंकि शिक्षक के पास कई सारा एक तरीके से पढ़ाने का तरीका होता है, लेकिन सबसे बेहतर तरीका यही है कि शिक्षक को पहले से मालूम हो कि बच्चों को आज क्या क्या पढ़ाना है। उनको पहले से ही इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि हम ये ये डिलीवर करने वाले हैं, और अगर उनके पास नोट्स होगा तब उनको पढ़ाने में एकदम आसानी हो जाएगी। बिहार के जो शिक्षक हैं वो ऐसा कतई नहीं करते हैं, ये हम दावे के साथ कह सकते हैं। लेकिन नए फरमान के अनुसार बिहार के शिक्षकों को अब नोट्स लेकर जाना होगा, नोट्स लेकर प्रधानाध्यापक साहब को जमा करना होगा और कभी भी अधिकारी साहब औचक निरीक्षण में आएंगे तब प्रधानाध्यापक साहब को वो नोट्स देना होगा। और अगर प्रिंसिपल साहब वो नोट्स नहीं देते हैं तब समझ लिया जाएगा कि शिक्षक ने क्लास में बच्चों को पढ़ाया ही नहीं, और अगर ऐसा साबित हो गया तो शिक्षकों पर शामत आएगी, उन पर गाज गिरेगी। और आपने कई बार सुन भी लिया होगा कि कितने हजार शिक्षकों का सैलरी इसीलिए काट लिया गया क्योंकि जो निर्देश जारी हुआ है वो उसका पालन नहीं कर रहे थे। बाकी केके पाठक साहब भिड़ गए हैं, 3 महीने से वो लगातार शिक्षा विभाग को बदलने का प्रयास कर रहे हैं। शिक्षकों के साथ साथ बच्चों को बदला जा रहा है। आजकल का एक निर्देश ये भी है कि बिहार भर के जितने भी सरकारी स्कूल हैं वहां के शौचालय को साफ सुथरा रखना है। केके पाठक साहब ने निर्देश दिया है कि शौचालय तो बना हुआ है लेकिन वो प्रयोग में इसीलिए नहीं है क्योंकि वो ठीक ठाक नहीं है, इसीलिए पैसा भी आवंटित किया गया है, एजेंसियों को हायर किया गया है और कहा गया है कि आप शौचालय को ठीक तरीके से रखिए। मिला जुलाकर शिक्षा विभाग को बदलने की जिम्मेदारी केके पाठक साहब ने ली है और वो गजब काम कर रहे हैं। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगा आपको हम इत्तला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।